इस सिलसिले को एक बार फिर से शुरू करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much AV brothers, Akshay और विकास, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। तमाम सारे लोग, आज मैंने थोड़ा लेट ब्रेक लिया इसलिए मैं थोड़ा लेट आया, माफी चाहता हूं। चौवालीस हुए, जल्दी जल्दी डिबेट पे आता हूं, हिस्सा में कोई ज्यादा बातचीत नहीं। jamiat ulema-e-hind के अध्यक्ष ने बोला ये बात, महमूद मदनी साहब ने, कि कई बार अपनी बात और अच्छे से रखने के लिए हमें ये बताना पड़ता है कि हम सब बराबर हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, हम सब बराबर हैं। राष्ट्र वही बड़ा होता है जिसमें हम सारे लोग ये संकल्पना भी करते हैं, उसमें हकीकत में होते भी हैं और बनने की कोशिश करते हैं। हम सब बराबर हैं। और यह सच है कि एक आबादी को आप पीछे छोड़ दें और सोचें कि हम तरक्की कर लेंगे तो ये मुमकिन नहीं है। ये चाहे आप इस पे लिए जितनी जिरह करना चाहें करते रहे, संभव नहीं है। हम सब लोग साथ चलेंगे, इसके पीछे क्या हो मैं बता देता हूं। तो चाहे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का कहना हो, बयान देना हो कि हम सब एक हैं, चाहे jamiat ulema-e-hind का प्रयास हो रामलीला मैदान में कि हम सारे लोग एक बने, लेकिन होता क्या है कि बनने के चक्कर में कहीं ना कहीं ऐसी कोई एक बात फंस जाती है कि वो जो बनाने की कोशिश है वो और बिगड़ जाती है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि हम सब सिर्फ कहें ना, उस पर चलते नजर आए और अमली जामा पहने। और ये बात उन्होंने कही कि हिंदू राष्ट्र की बात करने वाले बताएं कि हिंदू राष्ट्र बनाने का मतलब क्या है। तमाम सारी बात उन्होंने कहा कि इस्लाम का जो है पहला वतन ये है हिंदू, हिंदुस्तान। अब सवाल इस पर जिरह शुरू हो गई, लेकिन मैं, मैंने आपको असल बात बता दी। असल बात यही है कि राष्ट्र वही तरक्की करेगा और जो दो हज़ार सैंतालीस का जो नक्शा खींचता है, और हम सब खींचते हैं कि आखिर मुल्क में दो हज़ार सैंतालीस कैसा मुल्क होगा। अच्छा मुल्क यही होगा कि जब हम सारे लोग कंधे से कंधे मिला के खड़े होंगे तो हम यही कहेंगे कि हम सब लोग एक हैं और एक ही तरह रहते हैं। तभी होगा, मुमकिन ही तभी होगा। अब ये चाहे जैसे संभव हो, मुझे नहीं मालूम, चाहे जैसी बात हो। कहां से आना हुआ साहब आपका?
सर रेवाड़ी से, हरियाणा से।
जी बताइए।
सर ऐसा है कि ना रिलीजन सिर्फ Politics के लिए, Politics में से रिलीजन निकाल दो कोई मुद्दे नहीं बचेंगे। बी लाइक जैपनीज, उनके पास कोई रिलीजन नहीं, अपने कंट्री से प्यार करते हैं। कंट्री से प्यार करो सब खत्म हो जाएगा।
मैं एक छोटी सी बात बता दूं, मुझे मालूम है मौलाना को जाना है कहीं, लेकिन मैं एक अगर इजाजत दे दें तो मैं एक बात कह दूं छोटी सी। मेरे एक मित्र हैं, वो आज आए, फिनलैंड से आए और मेरे पास बैठे हुए थे, बात करने लगे। वो इनकी एक बड़ी खराब आदत है और वो नहीं करनी चाहिए, वो सिगरेट पीते हैं। बोले मेरी इस आदत की वजह से मैं आपको एक बात बताते हैं, मुझे इस आदत से कभी कम से कम एक सबक सीखने को मिला। मैंने कहा क्या हुआ? बोले फिनलैंड में मैं एक जंगल में जाके सिगरेट पीने लगा और उनके साथ फिनलैंड का एक व्यक्ति भी था, और वो सिगरेट पीने पीते पीते जब पी ली तो उन्होंने, हमारे यहाँ हिंदुस्तान की तो आदत है ना कि अब पिया और वहीं फेंका, फेंक दिया।
और आगे बढ़ गए दोनों लोग। वो व्यक्ति पीछे दौड़ के आया, उसने वो बट उठाई, जो टुकड़ा था उठाया और अपनी जेब में रख लिया। तो इन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, इनको शर्म आई। इन्होंने नहीं नहीं, मुझे मेरे हाथ में दे दीजिए। तो बोले नहीं नहीं नहीं, कोई बात नहीं। बोले नहीं नहीं, आप मुझे दे दीजिए हाथ में। बहरहाल वो हाथ में लिए रहे, जो मेरे मित्र हैं वो अपने ही हाथ में लिए रहे। जब आगे बढ़े तो एक नाला था, बोले अच्छा मैं इसको यहाँ फेंक देता हूं। बोले नहीं, यहां मत फेंकिए, डस्टबिन सामने बना हुआ है, वहां फेंक देते हैं। और उसने लिया, उस फिनलैंड के उस आदमी ने फेंक दिया। आप इस घटना को मैं, आप पूछेंगे मुझे मैंने क्यों बताई और इसके क्या मायने हैं। सबक सीखने वालों के लिए बहुत मायने हैं। राष्ट्र प्रेम जो होता है, देश का जो प्रेम होता है, देश का जो निर्माण होता है। बहुत सारे लोगों ने कहा, मैं क्रिटिकल होता हूं, जहां गलत हो वहां मैं बोलता हूं, लेकिन जब स्वच्छता का मायने समझाएगा इस देश को पहली बार 2014 के बाद, तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि यह कोई बात नहीं हुई। हमारे मुल्क में, माफ करिएगा, बाथरूम का कॉन्सेप्ट बहुत जगह गांव में नहीं था। बेचारी महिलाओं को जिस तरह से अपमान झेलना पड़ता था, वहां से जोड़ के देख लीजिएगा, ये राष्ट्र बनता है निर्माण, और ऐसे होता है। कह देने भर से भारत माता की जय, माफ करिएगा मुझे, हो सकता मुझे गलत लगे आपको, ऐसे नहीं होगा, ठीक है लगाइए, आपके उद्गार हैं, बोलिए, लेकिन जब देश प्रेम की बात आए तो उस आदमी ने सिगरेट वहां नहीं फेंकी। फिनलैंड की, छोटा सा मुल्क है, ये है मौलाना।